हेलो दोस्तों, नमस्कार। फ्री Stock Market classes इस चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में ही बेल आइकन को हिट करके ऑल भी जरूर सिलेक्ट करके यहाँ पे रख लेना, ताकि जब ये वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइमली मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों ये वाला जो वीडियो है खास करके जो Share market में जिन्होंने अभी अभी शुरुआत यहाँ पे की है, मतलब बिगनर के लिए यहाँ पे रहने वाला है। अगर आप Share market में बिगनर नहीं हो, आप मार्केट को अच्छी तरीके से जानते हो, ठीक है, तो आप पिछला वाला मेरा जो वीडियो था वो ज़रूर यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। तो ये वाला वीडियो खास करके बिगनर्स के लिए है। एंड किस पर्पज़ के लिए है कि ऑब्वियसली कि Share market में अगर आपने एंट्री की है तो शेयर को हम लोग कैसे खरीदे, कैसे खरीदे मतलब कौन सी चीज़ें Share खरीदने से पहले चेक किया जाए, कौन-कौन से ऐसे पैरामीटर्स है। तो चार से पाँच स्टेप, चार से पाँच पैरामीटर्स ऐसे हैं, चार से पाँच ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप लोगों ने मस्ट चेक करनी चाहिए। मतलब अगर आप इनको बिना देखे शेयर को खरीद रहे हो, मतलब बहुत ही बड़ी बेवकूफ़ी भी साबित यहाँ पे हो सकती है। हाँ, ऐसी बात नहीं कि सिर्फ इतनी चीज़ें देखने के लिए तो बहुत सारी चीज़ें होती है, बट एटलीस्ट ये बातें तो ज़रूर यहाँ पे चेक करनी चाहिए। एंड जैसे मैंने वीडियो के शुरुआत में ही कहा कि बिगनर लेवल का वीडियो है, अगर आपको एडवांस लेवल की चीज़ें चाहिए तो लास्ट वाला वीडियो ज़रूर देख लेना, आपको सारी चीज़ें वहाँ पे तो एडवांस लेवल की मिल जाएगी। सो दोस्तों, अगर आप एक बिगनर हो, आप शेयर को बाय करने से पहले अगर देखा गया तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है पता है आपको? आपने अभी अभी स्टार्ट किया ना मार्केट में, हाँ, सबसे important point to be noted वो है कि आपका कॉन्फिडेंस। यस, आपने सबसे पहले क्या करना चाहिए, अपना कॉन्फिडेंस बूस्ट करने की कोशिश यहाँ पे करनी चाहिए, ठीक है। एंड मतलब कि आपने मार्केट में अभी शुरुआत की ना, एंड आपका कॉन्फिडेंस कैसे बूस्ट होगा, आपको फ़ायदा होके, आपको प्रॉफिट होके, ठीक है। एंड प्रॉफिट मतलब क्या, बेसिकली आपका जो सिलेक्शन होना चाहिए दोस्तों, आपका जो फोकस रहना चाहिए वो बेसिकली लार्ज कैप जो बड़ी कंपनी है उनके ओर होना चाहिए, ठीक है। बहुत सारे लोग आधी अधूरी चीज़ें सुनकर आ जाते हैं कि भाई लार्ज कैप में पैसा नहीं बनता है, मिड कैप स्मॉल कैप ही बेस्ट है करके, विच इज़ ट्रू. बट अगर आप एक बिगिनर हो भाई, अगर आप लार्ज कैप में नहीं टिक पाओगे तो mid cap, small cap, micro cap, nano cap तो भूल ही जाइए, ठीक है। आपका शुरुआत, इसलिए मैंने ये स्टेप्स वन टू थ्री फोर बताने से पहले ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, इन चीज़ों के चलते आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, directly mid cap, directly small cap में चले जाते हैं, नुकसान होता है, हो गया, उनके लिए Share market वहीं पे ख़त्म। आपको ये करना है क्या? नहीं ना। तो इनिशियल स्टेज पे जैसे मैंने कहा आप बिगिनर हो ना, तो प्रॉपरली खेल के नियम समझिए, खेल बेसिक चीज़ों से आपने स्टार्ट करना चाहिए, फिर एडवांस में धीमे धीमे करके जाओ ना, क्यों जल्दबाजी कर रहे हो। एंड यही रीज़न है मैक्सिमम लोगों का कि Share market स्टार्ट करने के कुछ ही चंद महीनों के बाद काफ़ी सारे लोग छोड़ देते हैं। क्यों? क्योंकि वो डायरेक्टली, मतलब बोलते हैं ना, क्लास वन टू थ्री से नहीं जाना चाहिए, वो डायरेक्टली क्लास टेंथ का बोर्ड एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और फिर क्या हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे। सो आपने ऐसा नहीं करना है, आपने स्टेप बाय स्टेप आगे यहाँ पे बढ़ना है एंड आपका पहला जो फोकस रहना चाहिए वो लार्ज क्या ब्लू चिप बड़े कंपनी की ओर ही यहाँ पे रहना चाहिए। अभी हम लोग आ जाते हैं दोस्तों कौन कौन से स्टेप आपने फॉलो करने चाहिए, उसका डेमो भी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो स्टेप नंबर वन कि आपने क्या चेक करना चाहिए, देखिए चार्ट पैटर्न सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए कोई भी चार्ट पैटर्न ये लेफ्ट से स्टार्ट हो जाएगा और राइट पे जाके खत्म होगा, बट प्लीज़ कोई भी चार्ट पैटर्न ऐसे लेफ्ट से राइट ऐसा नीचे आने वाला मत पिक कर लेना। एटलीस्ट उसका जो चार्ट पैटर्न है लेफ्ट से राइट ऊपर जाने वाला चाहिए। एंड मैं ऑल टाइम चार्ट पैटर्न की यहाँ पे बात कर रहा हूँ, उसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात कर रहा हूँ। जैसे कि एक एग्जाम्पल आपके सामने रखना चाहूँगा, ये वाला चार्ट पैटर्न देखिए यहाँ पे आपको नजर आ रहा है कि नहीं, मैंने मैक्सिमम ओपन किया है, कोई एक दिन, पाँच दिन, एक महीना, छः महीने का नहीं, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन किया है। एंड वो चार्ट पैटर्न आप देख सकते हो लेफ्ट से स्टार्ट हुआ है, राइट तक जा चुका है और देखिए ऊपर जा रहे कि नहीं। देखिए बीच बीच में प्लस माइनस होते रहेंगे, बट आपका एटलीस्ट पहला वाला फोकस, मैंने कहा है कि ये वीडियो बिगिनर के लिए, तो उनको ऐसे ही पहले बेसिक्स के साथ सिखाना पड़ेगा। ये पहला आप लोगों का फोकस रहना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ आपने चेक यहाँ पे करनी चाहिए। ऐसा वाला चार्ट पैटर्न नहीं चाहिए भाई जो कि आप देख सकते हो एकदम ऊपर गया फिर नीचे आया फिर ऊपर गया नीचे आया, नहीं। आप एक बिगनर हो, ऐसे चार्ट पैटर्न से आपने ऐसे स्टॉक से आपने पहले क्या करना है, खुद को बचा के रखना है, ठीक है। ये पहला वाला पॉइंट आपने क्या करना है, नोट करके यहाँ पे रखना है। देन दोस्तों step number two, step number two में क्या करना है आपने कि कंपनी की जो बैलेंस शीट बनती है, आपने सुना होगा बैलेंस शीट, ठीक है, उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। काफ़ी सारे कंपोनेंट मिलेंगे, बट हाँ बैलेंस शीट में आपको मिलेगा दोस्तों कर्जा, ठीक है। कर्जा, कर्जा तो डेप्ट को तो कोई एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। एंड ये बहुत ही कॉमन सेंस वाली बात है, जिस कंपनी के ऊपर ज़्यादा कर्जा, इसका अर्थ ये नहीं कि वो कंपनी खराब है करके, अगेन कर्जा लेना कोई पाप नहीं होता है, बट हाँ अगर कर्जा ज़्यादा अगर हो जाता है तो फिर वो कंपनी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल मोड में आ सकती है, ठीक है। अभी आपको याद है हाल ही में हम लोगों ने कौन सा सबसे बड़ा खतरनाक चीज़ देखा था, कोविड 2020। 2020 में जिन कंपनीज के और कर्जा नहीं था ना, जो कर्ज मुक्त थी या फिर बहुत ही मामूली सा कर्जा था, उन कंपनीज ने अपने आप को फटाफट रिकवर कर लिया, क्योंकि कोई बर्डन नहीं था ना। अभी सोच कर देख लीजिए, एक ऐसे एग्जाम्पल आपको बोलना चाहूँगा कि मान लीजिए आपके ऊपर 50 लाख का कर्जा है, ठीक है, एंड आपकी जॉब ही चली जाए तो आप समझ रहे हो आपके ऊपर क्या हेवी चीज़ है यहाँ पे आ जाएगी। बट समझ लीजिए आपकी जॉब चली गई, बट आपके ऊपर एक रुपये का भी कर्जा नहीं है, आप समझ रहे हो आपके ऊपर उतना प्रेशर नहीं होगा जितना कि जब आपके ऊपर कर्जा होगा और आपकी जॉब चली जाए। तो यही चीज़ें सेम कंपनी के इसमें भी रोल प्ले करती है कि चेक कीजिए कि कंपनी के ऊपर कितना कर्जा है, ठीक है, एंड उस हिसाब से आपने क्या करना चाहिए। चलो कैसे चेक करना है, तो गूगल ओपन कीजिए, गूगल में सर्च बार होता है आपको पता ही है, उसमें आपको यहाँ पे टाइप करना है। क्या टाइप करना है, तो बैलेंस शीट टाइप करना। अभी बैलेंस शीट किसी भी स्टॉक की बैलेंस शीट आपको यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, जैसे कि X Y Z company, and उसके आगे आपको क्या लिखना है पता है, बैलेंस शीट करके, ठीक है। अभी हम लोग एग्जाम्पल के लिए एक कंपनी ले लेते हैं, कौन सी, टी सी एस ले लेते हैं, ठीक है। टी सी एस बैलेंस शीट, ऐसा आप लोगों ने यहाँ पे टाइप करना और एंटर करना है। जैसे आप एंटर करोगे ना ऐसा आ जाएगा। ये देखो मनी कंट्रोल की वेबसाइट आ जाएगी सबसे पहले। कोई वीडियो स्पॉन्सर नहीं है, आप सभी लोगों को पता ही है। जो चीज़ें हमारे काम की है, हम स्टडी पर्पज़ के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं, वही बताना चाहूँगा। तो देख रहे हैं आप, टीसीएस आ गया और मनी कंट्रोल भी आ गया। हाँ, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। जैसे ही क्लिक करोगे, ठीक है, आपके सामने बैलेंस शीट यहाँ पे ओपन यहाँ पे हो जाएगी, ठीक है। एंड जैसे ही ओपन हो जाएगी, अगर आपका इंटरफेस अगर मोबाइल मोड है, आप चाहो तो उसको डेस्कटॉप मोड पे भी यहाँ पे टिक करोगे तो इस प्रकार की बैलेंस शीट आपको देखने को मिलेगी। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, नीचे आना है, नीचे आना है और आपको एक कंपोनेंट मिलेगा, उसको बोलते हैं नॉन करंट लायबिलिटीज़, ठीक है। नॉन करंट लायबिलिटीज़ में आपको मिलेगा L T B. L T B बोले तो वही long term borrowing. Long term borrowing का अर्थ होता है दोस्तों कि एक साल से ज़्यादा का कर्जा, ठीक है, कंपनी के ऊपर कितना है, कितना, एक साल से ज़्यादा का कर्जा अगर कंपनी ने लेके रखा होगा तो वो दर्शाया जाता है एल टी बी में, लॉन्ग टर्म बोरिंग। तो टी सी एस के ऊपर कितना है, जीरो, ये वक्त का, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड वही अगर आप थोड़ा सा नीचे जाओगे तो आपको मिलेगा करंट लायबिलिटी, उसमें मिलेगा एस टी बी, बोले तो शॉर्ट टर्म बोरिंग। ये इसका अर्थ होता है कि एक साल के अंदर अंदर कंपनी को कितना कर्जा तुरंत पे करना है, बारह महीने के अंदर शॉर्ट टर्म कर्जा लिया होगा तो वो भी आप देख सकते हैं जीरो। मतलब ये कंपनी एकदम ही कर्ज मुक्त कंपनी है। ऐसे कंपनी को मतलब बाहर की चीज़ों से अगर कल कुछ गड़बड़ हो गई तो टेंशन नहीं रहता है कि भाई मुझे किसी को पैसा देना है, मुझे किसी को पैसा देना है, सामने वाले से पार्टी से कॉल नहीं आएगा, परेशान नहीं करेगा, अब समझ रहे हो, बैंक वाले परेशान नहीं करेंगे। तो इस प्रकार की कंपनी आप अगर ज़्यादा ढूंढोगे इनिशियल स्टेज पे तो अच्छा रहेगा। अभी एक कंपनी दिखाना चाहूँगा, इसमें देखिए लॉन्ग टर्म बोरिंग देखिए एक लाख पचहत्तर हज़ार करोड़ का कर्जा। नेक्स्ट साल देखिए वन लाख नाइन्टी थाउजेंड करोड़ का कर्जा अप्रॉक्सीमेटली। ये क्या है, लॉन्ग टर्म बोरिंग, मतलब एक साल से भी बड़ा कर्जा। देन थोड़ा नीचे आते हैं, करंट लायबिलिटी क्या नजर आ रहा है, शॉर्ट टर्म बोरिंग साढ़े बारह हज़ार करोड़ का कर्जा एक साल के भीतर भीतर। आप समझ रहे हो ये इस कंपनी के ऊपर कितना हैवी कर्जा है। अगेन कर्जा होना पाप नहीं है, बट आप उसी के साथ साथ कंपनी ने कमाई भी करनी चाहिए। अगर कंपनी की कमाई कुछ नहीं है और कर्जा लेके जा रहे हैं भाई साहब, आपकी तो बैंड ही बच जाएगी। ये तो ऐसा ही हो गया ना, मान लो पचास लाख का कर्जा है आपके ऊपर, आप कुछ जॉब करते हो पचास हज़ार का, ऐसे ही बोलना चाहूँगा, एक लाख का जॉब करते हो पचास लाख का कर्जा है, रफली पकड़ लेना। एंड आप मान लो आप और कर्जा ले रहे हो, मिल गया आपको किधर से, तो एक करोड़ और मिल गया, और एक कर्जा ले रहे हो दो करोड़ हो गया, तीन करोड़, अरे भाई आपकी कमाई तो बढ़ नहीं रही, आप कर्जे लेते ही जा रहे हो। तो ये इंडिकेशन होता है कि आज नहीं तो कल आपकी कंपनी डूब जाएगी, ठीक है। मतलब आप बहुत ही ज़्यादा हेवी रिस्क ले रहे हो और थोड़ा भी इधर उधर उन्नीस बीस कुछ हुआ तो आप डूब सकते हो। तो ऐसे बैलेंस शीट वाली कंपनी से आपने सावधान रहना चाहिए। मैं रिपीट बहुत ज़्यादा करता हूँ क्योंकि आपके दिमाग में गलत चीज़ें नहीं जानी चाहिए। कर्जा लेना मतलब पाप नहीं मेरे भाई, उस कर्जे का सही इस्तेमाल करके अगर बिजनेस को बड़ा किया जाए चल जाएगा। रिलायंस के ऊपर भी करोड़ों का कर्जा है, टाटा के ऊपर भी है, ठीक है, बट अदानी को जब कर्जा देते हैं आपको पता है क्यों ज़्यादा हो, हो हल्ला बचता है? हाँ, क्योंकि अदानी के पास उतना प्रॉफिट नहीं है।
तो फिर इतना ज़्यादा कर्जा क्यों देते हैं? तो ये पॉलिटिक्स का अलग पार्ट हो गया, बट हाँ वो एक चीज़ हम लोग को देखने को मिल जाती है। तो इस पॉइंट को भी आपको समझ में यहाँ पे आना चाहिए। अभी इस कंपनी की हालत देखिए, चार्ट पैटर्न देखिए, पूरी तरीके से ध्वस्त हो चुकी है, क्योंकि कंपनी का प्रॉफिट है ही नहीं, माइनस में चल रहा है कंपनी का प्रॉफिट, लॉस में है कंपनी, तो कंपनी तो डूबेगी ही डूबेगी। तो ये चीज़ें आप लोगों ने यहाँ पे ज़रूर चेक करनी यहाँ पे आनी चाहिए। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बट आ जाता है। बट मतलब देखिए Share market इतना हलवा नहीं है कि बस यहाँ पे आपने दो तीन चीज़ें टाइप कर लिया और हो गया Share market. इसमें बहुत सारे एक्सेप्शंस होते हैं, ये वो ऐसा वैसा, ये भी वो भी। तो दोस्तों अलग-अलग टाइप के अलग-अलग बिजनेस होते हैं। अभी आप मुझे बताइए कुछ कंपनी के बिजनेस ही कैसे हैं? भाई कर्जे देने वाला ही बिजनेस है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ दोस्तों फाइनेंस, अभी फाइनेंस वाली कंपनी के बैलेंस शीट में जाके कभी चेक मत करना कि कर्जा कितना है और क्या है, क्योंकि उनके लिए तो धंधा ही वही है। आप समझ रहे हैं यहाँ पे। तो फाइनेंस वाली कंपनी के अगर आप बैलेंस शीट देखोगे, बैंक का बैलेंस शीट देखोगे, तो भाई वहाँ पे तो आपको भर भर के कर्जा नजर आएगा, क्योंकि आप जो डिपॉजिट बैंक में भी रखते हो वो भी उनके लिए कर्जा ही रहता है, क्योंकि आप कभी भी उसको विड्रॉ कर सकते हो। तो ये चीज़ भी आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। तो फाइनेंस वाली कंपनी को एक्सक्लूड करना है, बाकी कंपनीज को आप जरूर चाहो तो वहाँ पे चेक कर सकते हो, ठीक है। तो मार्केट को देखिए बहुत बहुत डीपली आपको धंधे के हिसाब से समझना यहाँ पे होता है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे पॉइंट नंबर थ्री के बारे में कि इसको आपने चेक करना है किसी भी शेयर में निवेश करने से पहले। बट उसके पहले जरूर कहना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लग रहा है, इन्फॉर्मेटिव लग रहा है, इंटरेस्टिंग लग रहा है, जरूर इसको लाइक कर देना। आपके लाइक के कारण मेरा मोटिवेशन भी यहाँ पे बढ़ जाता है। चलिए आ जाते हैं पॉइंट नंबर थ्री की ओर, promoter of the company. Yes, आप यहाँ पे कह सकते हैं प्रमोटर मतलब यूजुअली हम कह सकते हैं इन्होंने ही कंपनी को शुरू किया था, ठीक है। आप चाहो तो ऐसा भी कह सकते हैं कि समहाउ 99% केसेस में ये होता है कि ये कंपनी के मालिक होते हैं, ठीक है। तो प्रमोटर ऑफ कंपनी की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो आपने क्या करना है, चेक करना है कि भाई थोड़ा ज़्यादा अगर स्टेक रहेगा, अगर 51% से अगर ज़्यादा का कंपनी का स्टेक अगर उनके पास रहेगा, जितना ज़्यादा होगा उतना अच्छा है, ठीक है। 60 होगा, 70 होगा तो और भी अच्छी बात है, कंपनी के पास, मालिक के पास अगर ज़्यादा होगा तो, ठीक है। एक थोड़ा सा एडवांटेज वाला पॉइंट होता है, आप चाहो तो उसको कंसिडर कर सकते हो। कैसे चेक करना है, गूगल ओपन करना। गूगल ओपन करने के बाद एक वेबसाइट है स्क्रीनर करके, आप उसके ऊपर यहाँ पे जा सकते हो। चलो मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। स्क्रीनर ओपन किया तो आप देख लेना यहाँ पे आ गया करके सर्च द कंपनी. अभी सर्च करना है, एग्जांपल एक ही लेते हैं, टीसीएस का ले लेते हैं। चलो मैं टीसीएस यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ, पहले ही आ गया, सिलेक्ट कर लिया, टीसीएस ओपन हो चुका है। आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन कर सकते हो, नीचे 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 आपको चले जाना है और आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे मिल जाएगा। मिल गया शेयर होल्डिंग पैटर्न, मतलब किसके पास कितने शेयर हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो चलिए आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रमोटर नज़र आ रहा है कि नहीं। तो प्रमोटर के पास अभी रिसेंटली दिसंबर तेईस का डेटा के हिसाब से कितने शेयर हैं, बहत्तर टक्के से ज़्यादा के शेयर है। तो अच्छी बात है कि नहीं, अच्छी बात है, ठीक है। तो ये इस प्रकार का ये डेटा चेक करना यहाँ पे आना चाहिए। कम है तो क्या सीधा वही बोल देंगे कि अरे खराब है करके, नहीं।
Share market बहुत कुछ चीज़ें जानने वाली बात है दोस्तों, वो अभी धीमे धीमे करके हम सीखेंगे। बट पहले ये चेक करो कि क्या फिफ्टी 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 परसेंट से ज़्यादा है, सिक्सटी है, सेवेंटी है, चल जाएगा, बहुत अच्छी बात है। हंड्रेड नहीं हो सकता भाई, क्योंकि आप मैक्सिमम कितना होल्ड कर सकते हो यहाँ पे प्रमोटर सेवेंटी फाइव, उसके ऊपर नहीं। हाँ, अभी अभी नई नई कंपनी होगी तो हंड्रेड अलाउड रहता है, हंड्रेड मतलब सेवेंटी फाइव के ऊपर अलाउड रहता है, बट वो तीन साल के अंदर अंदर आपको सेवेंटी फाइव के नीचे लाना पड़ता है। सो ये सबसे वाला पॉइंट आपने क्या करना है, चेक यहाँ पे करना है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो और भी कुछ चीज़ें चेक करनी है। कौन सा, F I S and D S. अभी एफ I S D S क्या होता है, foreign institutional investor and domestic institutional investor, मतलब विदेशी निवेशक और हमारे खुद के देश के इन्वेस्टर, बड़े इन्वेस्टर, इनके पास ना बहुत डेटा होता है। सो इनका भी डेटा आप लोगों ने यहाँ पे क्या करना होता है, ज़रूर यहाँ पे चेक करना होता है। मतलब अगर आप यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग चेक करने गए, ये देखिए एक कंपनी का एग्जांपल आपके सामने रख रहा हूँ, शेयर होल्डिंग पैटर्न पे आप जा रहे हो और आप यहाँ पे देखोगे अरे प्रमोटर होल्डिंग देखिए केवल छः परसेंट, अरे भागो भागो, ऐसा नहीं है। आपने ये भी चेक करना है उसके बाद सेकंड स्टेप कि इंस्टीट्यूशंस के पास कितना है, जो अभी बताया ना F I S D S, क्या उनके पास बड़ा माल है, तो आप देख सकते हो पचास परसेंट इंस्टीट्यूशंस के पास है, F I S and domestic के पास थर्टी सिक्स परसेंट है, चल जाएगा। ऐसी कंपनी भी चल जाएगी। पब्लिक के पास देखिए कितना है, केवल साढ़े पाँच परसेंट, चल जाएगा। आप समझ रहे हो, ऐसा बात नहीं है भाई प्रमोटर के पास नहीं है कुछ भी तो भागो करके नहीं। आइदर एफ I S या फिर डी एस के पास बड़ा माल होना चाहिए, जो कि आपको नज़र यहाँ पे आ रहा है, तो चिंता करने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। हाँ, बट चिंता कौन से केस में करनी है, तो ये वाला अलर्ट अभी जो आपको एग्जाम्पल बता रहा हूँ उसको देख लेना। मतलब अगर आप यहाँ पे चेक करोगे अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न, एक ज़माने में प्रमोटर के पास 47 परसेंट थे, ठीक है, और प्रमोटर माल बेचते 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 कितना हो गया, बाप रे बाप 14 हो गया। तो क्या सीधा बोले कि खराब है करके? नहीं, हमें चेक करना है भाई इंस्टीट्यूशन ने क्या खरीदा है क्या माल को। तो इंस्टीट्यूशंस भी आप देख सकते हो तेरह थे, एक ज़माने में पंद्रह थे, तो वो भी बारह होने लग गए, पंद्रह से आप चौदह होने लग गए, एंड अभी आप देख सकते हो बाप रे बाप इंस्टीट्यूशंस भी भाग गए, मतलब प्रमोटर भी भाग गए, फॉरेन वालों को भी शेयर नहीं चाहिए, हमारे खुद के देश वाले डोमेस्टिक वालों को भी नहीं चाहिए, लगातार कम हो रहे हैं। और देखो खरीद कौन रहा है, आखिर में बचता है पब्लिक, पब्लिक के गले में शेयर मारे जाते हैं दोस्तों। तो याद रखना जब भी promoter F I S D S ये तीनों अगर बेच रहे माल तो सावधान हो जाइए। इसी एक चीज़ के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था पीडीएफ स्ट्रेटेजी करके। पीडीएफ बोले तो promoter, domestic institutional investor and foreign institutional investor, अगर ये तीनों अपना माल बेच रहे हैं तो एक ही के पास वो माल चला जाएगा, वो है पब्लिक, और पब्लिक को चूना लगाया जाएगा, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा यहाँ पे हम कह सकते हैं हाईली इंफॉर्मेशन इनके पास होती है, ठीक है। कंपनी के मालिक को पता है भाई उनकी कंपनी कहाँ पे जाने वाली है। उसके बाद अगर देखा गया तो डी एस एफ एस के भी सॉलिड कॉन्टैक्ट्स होते हैं, उनको भी पता है कि कंपनी कहाँ पे जाने वाली है। ये तीनों धुरंधर नहीं खरीद रहे तो आखिर में कौन खरीद रहेगा, पब्लिक। और पब्लिक तो आप देख ही सकते हो खरीदते जाते हैं, उनको येड़ा बनाया जाता है। और उसके बाद ये कंपनी की हालत देखिए कितना हो गया, दो रुपये क्या हो गया दोस्तों, स्टॉक तो अभी ट्रेड भी नहीं कर रहा है, फिर भी फिर भी ये स्टॉक्स को खरीदते जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनको लगता है भाई ऑल इज वेल. दो रुपये का स्टॉक एक ज़माने में नीचे था, अगर मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पे कंपनी का पाँच साल का डेटा क्या नजर आ रहा है, 99% क्रैश, ठीक है, सब कुछ खत्म हो गया, क्या नजर आ रहा है, चार सौ रुपये पे एक ज़माने में स्टॉक था चार सौ पाँच सौ, अभी दो रुपये का है, फिर भी खरीदेंगे, क्यों पता है, अरे भाई दो रुपये से जाएगा चार सौ, अपने ही मन से ऐसे ही बोल देते हवे में। एंड इसीलिए ऐसे लोग शेयर बाजार से क्या हो जाते, डूब जाते हैं और उसको बोल देते हैं भाई ये तो सट्टा मार्केट है, ऐसा कुछ भी नहीं। अरे भाई तुम देख रहे हो प्रमोटर भी नहीं है, एफ I S भी नहीं है, डी I S भी नहीं, तुम खरीदते ही जा रहे हो, और ये बचा कुचा माल भी है ना, ठीक है, वो भी इनके गले में मार दिया जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं। सेवेंटी सिक्स है ना, एक दो तीन, चलो एक साल की बात पकड़ ले, वो सेवेंटी सिक्स का एट्टी सिक्स हो जाएगा। आप चेक कर सकते हो ना, ये देखिए पहले देखिए पब्लिक तेईस ही था, फिर चौबीस, फिर छब्बीस, थर्टी फोर, थर्टी सिक्स, बाप रे बाप फिफ्टी फाइव, क्या ज़बरदस्त यहाँ पे पब्लिक ने माल खरीदा है। देखिए फोर्टी सेवन का थर्टी थ्री पूरा प्रमोटर भेज दिया, टेन का चार हो गया F I S, D I S ने भी दबा के, सबने दबा के बेचा, और खरीदा कौन, बेवकूफ़ पब्लिक, ठीक है। अभी ऐसा बोलने के बाद गुस्सा हो जाते हैं, अरे बोलो नहीं तो क्या बोलो, अभी देख लो बिंदास खरीद लेते, कोई बिजनेस बिजनेस देखते नहीं, बस यहाँ पे मिल रहा है माल खरीद लो, खरीद लो भाई, यही चीज़ चलती है। सस्ता मिल रहा है खरीद लो, ठीक है, और सस्ता मिल रहा है एक रुपये का होगा खरीद लो। अरे भाई पैसा मिलना तो चाहिए वापस रिटर्न में, ये कंपनी आज है कि नहीं कल, कोई गारंटी नहीं है, डीलिस्ट हो जाएगी, फिर बाद में रोते रहेंगे। तो इस प्रकार की चीज़ों से आपने यहाँ पे क्या करना है, खुद को सुरक्षित यहाँ पे रखना है। देन दोस्तों स्टेप नंबर फोर आपने यहाँ पे चेक करना है, किससे रिलेटेड। अरे चलो प्रमोटर के पास अच्छे शेयर्स है, बट इसका अर्थ ये नहीं कि चलो उसको क्वालिफाई कर दे भाई, अभी टेंशन की बात नहीं भाई। चेक करना कि शेयर्स प्लेज तो नहीं है, प्लेज का अर्थ समझते हो ना, गिरवी तो नहीं रखे हैं, ठीक है, ये भी तो देखना है। बोलने के लिए आप बोल सकते हो ये देखो मेरा ये दस करोड़ का घर है, मतलब क्या बात है, अच्छी बात है, बाद में पता चला भाई उस घर के कागजात बैंक के पास पड़े हुए गिरवी, आप समझ रहे हो। तो ये ऐसा ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए। ऐसे भी बहुत सारे कंपनीज है प्रमोटर की होल्डिंग सत्तर टक्का और बाद में देखा जाएगा भाई उसमें से फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा यहाँ पे गिरवी रखा हुआ है, ठीक है, इतना कर्जा इन्होंने लेके रखा हुआ है। तो ये भी चेक करना यहाँ पे आना चाहिए। कैसे चेक करें, गूगल ओपन कीजिए। गूगल ओपन करने के बाद आ, कौन सी वेबसाइट अगर जाना प्रेफर करोगे, मनी कंट्रोल के ऊपर अगर आप जाओगे तो ठीक रहेगा, ठीक है। मनी कंट्रोल का आप चाहो तो यहाँ पे ओपन कर सकते हो, ठीक है। अभी एग्जांपल ले लेते हैं, कौन सा एग्जांपल ले लेते हैं, टीसीएस ही ठीक रहेगा, तो चलिए टीसीएस का एग्जांपल ले लेते हैं। मैंने क्लिक यहाँ पे कर लिया है, जैसे ओपन हो गया तो आपको यहाँ पे नीचे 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 जाना पड़ेगा, ठीक है। डेस्कटॉप साइड ओपन करोगे तो उसके अंदर आपको ये मिल जाएगा। शेयर होल्डिंग पैटर्न आ गया, मैं इसको जूम कर लूँ तो ये देखिए आपको क्या नज़र आ रहा है, प्रमोटर की होल्डिंग, ठीक है, कितना है होल्डिंग, कितना है seventy two point four one, and pledge कितना है, हरे निशान में रहेगा। तो प्लेज है दोस्तों, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है इत्तू सा है पॉइंट फोर एट, कोई फर्क नहीं पड़ता, पॉइंट फोर एट से क्या होने वाला है, कुछ भी नहीं है, ठीक है, नज़र भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इससे इससे इतना कोई फ़र्क यहाँ पे पड़ता नहीं है। अभी चलो एक दूसरा एग्जाम्पल आपके सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। ये कंपनी देखिए, इसके प्रमोटर के पास कितना है, सिक्सटी थ्री है, F I S D S के पास भी चलो डिसेंट है, सात ग्यारह परसेंट है, एंड पब्लिक के पास सत्रह परसेंट है। तो लगेगा शुरुआत शुरुआत में अरे वाह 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 क्या कंपनी है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बट अगर जैसे आप यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग चेक करने जाओगे तो क्या नज़र आ, सामने आता है, देखिए होल्डिंग देखिए कंपनी की 63% शेयर है ना, उसके पूरे के पूरे 99%, मतलब पूरा 63 का 63% शेयर उन्होंने गिरवी करके रखा है। मतलब अरे भाई पूरी कंपनी ही गिरवी है। आप समझ रहे हैं यहाँ पे कि इन्होंने इतना कर्जा यहाँ पे उठाया है कि कंपनी के पूरे ओनरशिप के जो कागजात है वो बैंक के पास पड़े हुए हैं। तो ये भी चेक करना होता है भाई ऐसा, इसलिए Share market इतना सिंपल नहीं है। ये तो सिर्फ बेसिक्स क्लासेस में आपको यहाँ पे सिखा रहा हूँ, तो ये चीज़ें भी हम लोग को चेक करना यहाँ पे आनी चाहिए। देन दोस्तों स्टेप नंबर 5 कौन सा, कि भाई अर्निंग, ये भी तो देखना चाहिए कि नहीं भाई धंधा चल रहा है, अर्निंग्स हो रही है कि नहीं, अर्निंग मतलब प्रॉफिट कमा रहे हैं कि नहीं। और अर्निंग को चेक करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट और आसान टूल रहता है ईपीएस करके। ईपीएस बोले तो अर्निंग पर शेयर के हिसाब से कितना फ़ायदा यहाँ पे हो रहा है हर शेयर होल्डर को, तो ये चेक करना होता है। कैसे चेक करें, वही गूगल पे जाओ, स्क्रीनर को चेक यहाँ पे ओपन कर लेना। तो चलिए स्क्रीनर को यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। किसका एग्जाम्पल, टीसीएस का ही ले लेते, ठीक है। टीसीएस का एग्जाम्पल मैंने ले लिया, ओपन हो गया। नीचे नीचे आपने यहाँ पे जाना है तो आपको यहाँ पे पीएनएल करके मिलेगा, प्रॉफिट एंड लॉस करके, ये देखिए मिल गया प्रॉफिट एंड लॉस। तो प्रॉफिट एंड लॉस क्या है आपका 12 महीने का, ये बताता है कि आपने कितना बिजनेस किया, कितना सेल किया, कितना प्रॉफिट किया है करके, ठीक है। तो आपको ऐसा नीचे नीचे जाना है करके, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्च 2023 करके सेल कितना किया है, खर्चा कितना किया, और एकदम लास्ट में आपको मिल जाएगा यहाँ पे नेट प्रॉफिट, और नेट प्रॉफिट के नीचे मिलेगा ईपीएस। ईपीएस मतलब अर्निंग पर शेयर, तो कितना है 115। तो इसको चेक करना होता है। इसके पहले पुराने वाले जो साल रहेंगे ना, ऐसे आपको स्क्रॉल यहाँ पे करना है लेफ्ट साइड पे, तो आपको 2012 से लेकर अभी तक 2022-23 तक का डेटा, मतलब 10-11 साल का डेटा आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो चलिए 2012 से हम लोग यहाँ पे चेक कर लेते हैं। ये देखिए कंपनी का जो अर्निंग था ईपीएस 26 था, फिर 35 हो गया, फिर 48 हो गया, फिर 50, 60, 66, आई होप आपको नज़र आ रहा है, फिर 67, फिर 83, फिर 86, 87, 100, 115 and right now company moving towards 123। So ये सम-, समझाता है कि कंपनी का अर्निंग काफ़ी शानदार है। जिस कंपनी का अर्निंग ऐसे ऐसे बढ़ता है ना, वो शेयर भी हम लोगों को ऐसे ऐसे बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। बट ये कौन सा डेटा देखना है, मैंने वापस यहाँ पे रिपीट करना चाहूँगा, प्रॉफिट एंड लॉस वाला, ये 12 महीने का डेटा है, ठीक है। मतलब एक एक साल में कंपनी का परफॉर्मेंस कितना है वो आपने यहाँ पे चेक करना यहाँ पे होता है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे रहती है। सो दोस्तों ये कुल मिला के क्या करना है, ये 4 से 5 स्टेप मैंने जो आपके सामने रखे, एक अगर आप बिगनर हो तो आपने ये ज़रूर यहाँ पे चेक करने हैं। इसके देखे बिना अगर किसी शेयर को आप खरीदने जाओगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको दिक्कतें हो सकती है। डेफिनेटली आप कंपनी के मैनेजमेंट, कंपनी की वेबसाइट, कंपनी का बिजनेस, ये तो देखना होता ही है, बट एटलीस्ट इन चीज़ों को आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे चेक करना यहाँ पे होता है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। काफ़ी बड़ा हो चुका है वीडियो, 20 मिनट का वीडियो यहाँ पे हो चुका है। एंड फिर भी अगर यहाँ पे मैं कहूँ दोस्तों कि ये तो मैंने वीडियो बनाया किस चीज़ के चलते कि कोई भी शेयर खरीदने से पहले क्या देखना चाहिए, तो वैसे ही कोई भी शेयर खरीदने से पहले मतलब अगर उस कंपनी में अगर ये चीज़ें पाई गई तो भाई उससे दूर रहना चाहिए, तो वो भी तो पॉइंट्स हम लोगों ने देखने चाहिए। उसके ऊपर भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में येस करके बोल देना, ठीक है। तो उसके ऊपर भी मैं जल्द से जल्द वीडियो लेकर यहाँ पे आ जाऊँगा। मतलब ये ये चीज़ें अगर होंगी तो भाई भाग जाओ उस कंपनी से, तो वो भी तो हम लोगों को समझ में यहाँ पे आना चाहिए, ठीक है। तो उसके ऊपर भी चाहिए वीडियो, जस्ट येस बोल देना, तो उसको भी हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में यहाँ पे कवर कर लेंगे।
सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। और हमारा एक और चैनल है SMKC करके 1.8 मिलियन सब्सक्राइबर वाला ओरिजिनल चैनल है भाई, उसी को फॉलो करना। बहुत सारे फेक चैनल आपको देखने को मिल जाएंगे। इस चैनल का लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो चलिए, आशा करता हूँ आपको कुछ सीखने को यहाँ पे मिला होगा, ठीक है, एंड वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।